आपका एक बार फिर से स्वागत हमारी चनल पर आज हम लोग बात करने वाले हैं द्रिश्टी दोस से आप क्या समझते हैं और इसके सभी परकार कवर्णन कीजिए ये कोस्टन आपको पांच नमर के लिए पूछा जाता है साथी साथ इसमें और भी अगर कुछ एड़ कर दिय और इन सभी चार द्रिश्टी दोस का अलग-अलग तरीके से उपचार किया जा सकता है तो चलिए पहले हम द्रिश्टी दोस समझते हैं उसके बाद फिर हम समझेंगे आगे या साफ-साफ नहीं दिखायो देता है उसे दृस्टी दोस कहा जाता है और यह जो दृस्टी दोस है इसका definition जरूरी नहीं है कि आप जिस तरीकी से मैं लिखके दिया हूँ उसी तरीके से लिखे है तो इसके आप अलग तरीके से भी लिख सकते हैं कि हम और भी एक अलग तरीका दिया वाई है, यहाँ पर देख सकते हैं, जब कोई वैक्ति किसी वस्तु को साफ साफ नहीं देख पाता है, तो उस वैक्ति के लिए कहा जाता है कि उसे दृष्टी दोस है, तो आप और भी अलग तरीका से लिख सकते हैं, कि जैसे आप लोग ज इस तो को बहाताए तो आगर कोई वाष्टी को और दылर बिंदू ओ स्थित के बीच na 2021 वही दंगा है, तो उसे भी द्रिष्टी दोस का जाएगा तो इसको भी आप लिख सकते हैं तो आह मरताएं कि द्रिष्टी दोस कि Gedanken कितने परकार होते हैंamat है in yap यहिए के साथ संगे कि निकट सथे पाइला क्या है इसका स्टुम्चार का पना भी समझसिंगे पहले देखते हैं यहां पर देख सकते हैं कि इलिए द्रिष्टी दोस का definition आप इस तरह किसे लिख सकता है, जब निकट की वस्तुवे साफ साफ दिखाई दे और धूर की वस्तुवे साफ साफ दिखाई ना दे तो उसे निकट द्रिष्टी दोस कहा जाता है, मतलब निकट द्रिष्टी दोस मतलब यहाँ पर नाम से समझे, निक निकट दिरिष्टेदोस में निकट के वस्तूओ को पास के वस्तूओ को सब chamado साब है तो आप इसका चित्र को समझते हैं यहां पर आप इसका चित्र सकते हैं एक सामानी आख जो होता है स्वास्त आख वह इस तरह होता है वहां पर को भी आगर कहीं कितने बेख जरी किस्द भी की दुर सरह भाइए कौइभी वस्तु लेकिन उसका पर्टीवीम नल्ього पर बनता है लेकिन जब निकरदरिश्टुर्च भाइब यह किकल स घ्रळून धरै के करएबय, फिक छेत्थ जिसके कारण यहां पर देख सकते हैं कि यह जो रेटिना है रेटिना से पहले ही बन रहा है आप लोग यह बात जानते हैं कि जो हमारा मनुस्य का आख होता है उसमें उत्तल लेंस कारी करता है मत्तब उत्तल लेंस लगा हुआ होता है तो आप जान लिए कि निकरदरिष्ट क् उपचार समझते हैं, तो यहां पर अगला figure देख सकते हैं, इसका उपचार जो किया जाता है, यह जो lens है, यह है आउतल lens, तो इस आउतल lens से ही, निकर दरिश्टी दोस का उपचार होता है, तो निकर दरिश्टी दोस का उपचार के लिए आउतल lens के चस्मा का उपयोग किया यहाँ पर निकटधरिश्च के लिए अधेलेंस का चस्मा कोपयोग करेंगे तो यहाँ पर दाइस में यहाँ वस्तू है लेकिन अधेलान नहीं हमें लेंसे मैं उसी ना की जाता है और इसके बस्तूपलर व्सकाइई है तो अब बढ़ते हैं अगला पॉइंट के तरफ निकट दिरिष्ट दोस को दूर करने के लिए ओतल लेंस का उपयोग किया जाता है मतला ओतल लेंस का चस्मा बना करके उपयोग किया जाता है उसके बाद हम देखते हैं दूर दिरिष्ट दोस तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दूर दरिष्ट दोस जब दूर की वस्थवे, दूर की वस्थवे साफ साफ दिखा देंगी और नजदीक की वस्थवे साफ साफ नहीं दिखा देंगी निकट दरिश्टी दोस में निकट की वस्तवे साफ साफ दिखाए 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 तो वस्तू जब यहां पर होता है N-S पर, तो इसका पर्तिवीम देखते हैं कि रेटर्णील से आगे पीस्छे जाकर बनता है. जिसके कारण आंक्स जो होता है, हमारा mind इसको achieve नहीं करपाता है, और सही से नहीं देख पाता है, तो इसी के लिए उत्तर लेंस का उप्योग किया जाता है, उत्तर लेंस का जब हम उप्योग करते हैं, चस्मा बना करके तो इसका आप देख सकते हैं, कि वस्तू अं-डेस पर और यह होता है उत्तर लेंस तो उत्तर लेंस यहां पर उप्यों किया गया तो उत्तर लेंस का चस्मा को क्यों किया गता है अब बढ़ते हैं जराद रिष्टी दोस्त के तरफ तो जराद रिष्टी दोस्त देख सकते हैं यहां पर वह द्रिष्टी दोस्त जिसके कारण को दूर श्यूक्त में हो या दूर में को कोई भी वस्तु नहीं देख पाएंगे कैंगी क्यूं के लिए बायो फेल लेंस कोपियों के आता है बायो फेल आपको याद रखना जराद रिष्टी दोस्त के लिए बायो फेल लेंस जो होता है इसमें आपका उत्तल लेंस और आउत्तल लेंस दोनों लगा होता है उत्तल लेंस से हमें नजदिक की वस्तुमें दिखाए पड़ते वस्तू को नहीं देख पाता है, उसे आप क्या कहेंगे। ओबिंदुप्ता कहेंगे. उदगर, आप लोग जानते हैं, इसतरे की जो लकिरो कहोता है, और e36 देख सकते हैं, कि इस तरे की जो improves लगोरों नहीं देख पाता है. क्योंकि रोड पार्क करने का जो यहां पर देख सकते हैं आप इधर लेकी रहे हैं इस टाइप से इन को आप यह अवविंदुकता वाले विमारी वाले जो लोग होते हैं वह असपर स्टूप से नहीं देख पाएंगे इसलिए कहा जाता है कि इन वैक्तियों को रोड पर अकेला नहीं चोना चाहिए क्योंकि जो जेवरा लाइन होता है ना क्रोस करने वाला रोड क्रोस करने के लिए वाइट वाइट कलर का जो रोड पर भिछा दिया जाता है उसी को जेवरा लाइन का जाता है तो उससे जो पार कि यह image isite कि चला तरष्टिप्प जडिघ कर दोचनी कर द्हुआ test तोस है यह फ्यातर दीव देखिए की इसका फीगर बना के खायदा के लिट अधी की वस्तुवे भी नहीं देख पाएंगे तो फिगर आपका कोई खास फिगर मतलब आपको फिगर में काफी कन्फीजन हो जाएगा तो जड़ा दिश्टोस के लिए फिगर नहीं बनाने के लिए बोला जाता है और अब इंदुखता तो ऐसे भी बेकार ही है तो आज के लिए इतना है मिलेंगे अगले वीडियो में अगर आप लोग हमारे इस चैनल पर नहे हैं तो चैनलों को सब्सक्राइब कीजा और बेल बटन जरूर दवाएए थैंक यू